आरोपी नंबर वन Rhea Chakraborty पर सीबीआई का शिकंजा भी कसता जा रहा है। सीबीआई रिया से आज फिर पूछताछ करेगी। सीबीआई ने सुशांत केस की जांच शुरू होने के आठवें दिन मुख्य आरोपी Rhea Chakraborty को पूछताछ के लिए बुलाया। पहली बार रिया से पूछताछ कर रही सीबीआई ने डीआरडीओ गेस्ट हाउस में करीब 10 घंटे, जी हां एक दो घंटे नहीं 10 घंटे तक यह पूछताछ की गई है। और इस दौरान रिया और सुशांत के रिश्तों से लेकर दोनों के अलग होने से जुड़े सवाल सीबीआई ने पूछे हैं। बताया गया कि सीबीआई के हर सवाल के जवाब में रिया ने खुद को निर्दोष बताया है। हालांकि कई जब वो सामने आई है, उनके वकील भी इस बात को कहते रहे हैं कि दरअसल रिया की कोई गलती नहीं है, रिया ड्रग्स दरअसल नहीं देती थी, ना रिया ड्रग्स लेती थी, सुशांत ड्रग्स लेते थे, ऐसी बातें रिया की तरफ से कही गई, पर, परिवार पे कई आरोप लगाए गए। लेकिन इन्हीं पहलुओं पर जांच करने के लिए दरअसल अब सीबीआई ने कल 10 घंटे पूछताछ की। अरुण हमारे साथ हैं, रिया के घर से ही इस वक्त जुड़े हुए हैं, घर के बाहर मौजूद हैं। अरुण, क्या जानकारी मिल रही है? आज भी पूछताछ होनी है, क्या 10 घंटे की कल चली पूछताछ वो काफी नहीं थी या सवालों के सही जवाब सीबीआई को नहीं मिल पा रहे थे? इसके, इसके लिए आज फिर से दिन चुना गया है, उनसे पूछताछ होगी।
देखिए अर्पिता, 10 घंटे की पूछताछ कम होती नहीं है, लेकिन सवाल यह है कि जिन बिंदुओं पर सीबीआई स्पष्टीकरण चाहती है, शायद Rhea Chakraborty के बयान से वो तस्वीर साफ नहीं हो पा रही है। जैसे कल जो व्हाट्सएप चैट सामने आई है जिसमें फिर ड्रग्स की बात हो रही है और सिर्फ रिया ही नहीं उसमें पार्टिसिपेट कर रही है, उनके भाई सविक भी और सैमुअल मिरांडा भी उसमें बातचीत कर रहे हैं। रिया लगातार ये कहती रही और नेटवर्क 18 के इंटरव्यू में भी उसने कहा था कि वो ड्रग्स नहीं लेती थी। अगर वो ड्रग्स नहीं लेती थी तो इन ड्रग्स के बारे में वो बात किसके लिए करती थी? क्या ये कहीं फाउल प्ले था? क्या Sushant Singh Rajput के जिस तरह की रिपोर्टें आ रही थी कि पेय पदार्थ में कुछ इस तरह के ड्रग्स मिलाए जाते थे, इस बाबत तस्वीर साफ नहीं। साथ ही साथ रिया ने यह भी साफ कहा था कि सुशांत के पैसों से उसका कोई लेना देना नहीं, एक बिल उन्होंने चुकाया था जिसको बाद में उसने ट्रांसफर कर दिया था। अब जो खबर सामने आ रही है कि एक कंपनी में 48 लाख रुपए Sushant Singh Rajput के खाते से ट्रांसफर किए जाते हैं, उसके बाद 26 लाख रुपए Rhea Chakraborty के खाते में कहीं से आते हैं। तो जो एक फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है उस पर भी स्पष्टता नहीं है। और जहां तक Rhea Chakraborty की बात है, मैं इस वक्त उनके घर पर मुंबई में जो उनका फ्लैट है वहां पर मौजूद हूं। ये पिछला गेट है, मैं आपको सामने भी लेके चलता हूं, दिखाता हूं दोनों तरफ मीडिया का जमावड़ा किस कदर है, क्योंकि Rhea Chakraborty दोनों में से किसी भी एक गेट से निकल जाती हैं और उन्होंने मीडिया के खिलाफ शिकायत भी की है, कुछ लोगों के खिलाफ शिकायत की है कि वो लोग उनका रास्ता रोकते हैं। लेकिन Rhea Chakraborty के कुछ बयान ऐसे हैं जिन पर साफ तस्वीर नहीं सामने आ रही है और इसीलिए शायद सीबीआई ने दूसरे दिन उनको बुलाया है। आज की अगर मैं बात करूं तो अब से कुछ देर बाद Rhea Chakraborty अपने घर से निकलने वाली हैं। कहा यह जा रहा था कि 10 बजे ही उनको बुलाया गया है, लेकिन किस लिए लेट कर रही हैं, वो क्यों समय से नहीं पहुंच रही हैं, ये अल-, एक अलग बात है जिस पर शायद तस्वीर बाद में साफ हो। लेकिन जो 8 जून से लेकर 14 जून के बीच का घटनाक्रम है अर्पिता, उसको सीबीआई ने सामान्य नहीं माना है, क्योंकि बहुत ही इंटेंस रिलेशनशिप में थी वो Sushant Singh Rajput के साथ, लेकिन उस तरह से उन्होंने रिएक्ट नहीं किया।
हम्म।
मैं आपको जरा तस्वीरें एक बार फिर दिखा दूं। ये Rhea Chakraborty का घर है और यहीं से वो निकलने वाली हैं, कुछ देर बाद जाएंगी डीआरडीओ गेस्ट हाउस, जहां हमारे सहयोगी विवेक मौजूद हैं। तो 8 जून से लेकर 14 जून के बीच की जो का घटनाक्रम है उसको सीबीआई उनके बयानों से रिलेट नहीं कर पा रही, क्योंकि ये खबर भी सामने आई कि रात को 2 बजे Sushant Singh Rajput ने बात करने की कोशिश की थी। Rhea Chakraborty जब घर छोड़ के चली आई थी, उसके बावजूद उन्होंने जिनको वो अपना प्रेमी कहती थी, जिनको बॉयफ्रेंड कहती थी, जिनके साथ वो यूरोप में छुट्टियां मनाने गई थी, उनके कॉल का जवाब नहीं देती हैं। और साथ ही साथ जब सौविक उनके भाई को फ़ोन करते हैं Sushant Singh Rajput, तो उस पर भी वो कॉल बैक नहीं करती हैं। ये तमाम सवाल हैं जिनका जवाब सीबीआई चाहती है और सीबीआई हो सकता है Rhea Chakraborty निर्दोष हो, वो बार बार ये कह रही कि मैं।
बिल्कुल, यानी अरुण इन्हीं पहलुओं पर देखिए पूछताछ होनी हो। जो महत्वपूर्ण चीज आप कह रहे हैं कि वो जिस तरीके की अपनी बात कह रही हैं वो सही नहीं लग रही है सीबीआई को, क्योंकि एक तरफ आप कहती हैं कि सुशांत ने ही बोला घर छोड़कर जा, उसके बाद ये रिया का बयान था कि सुशांत ने उन्हें मनाने के लिए फोन नहीं किया, अगर वो एक बार फोन कर देते तो रिया वापस चली जाती, लेकिन जो कॉल डिटेल्स हैं दरअसल वो इस बात की गवाही दे रही हैं कि सुशांत ने न सिर्फ रिया को, शौविक को भी फोन किया, लेकिन दोनों ने फोन नहीं उठाया, यानी कोई जवाब नहीं दिया। यानी रिया के बात में यहां दोनों ही बातों में अंतर नजर आ रहा है। अरुण रहिए आप हमारे।